हेलो एवरीवन, मेरा नाम हरजिंदर है। मैंने यूट्यूब पे ना अपना चैनल स्टार्ट किया है। मैं बहुत सारे लोगों की वीडियो रोज़ देखती रहती हूँ और मुझे भी लगता था कि मैं भी ऐसे अपना यूट्यूब चैनल बनाऊँ, उस पर रोज़ जैसे डेली ब्लॉग डालूँ, मुझे बहुत पसंद है। लेकिन मुझे थोड़े सा उसमें झिझक आ रही थी कि पता नहीं लोग पसंद करेंगे या पता नहीं कैसे ऐसे थोड़ा बोल में, बोलने में डर लगता था। लेकिन आज फाइनली मैंने हिम्मत करके अपना बना, ब्लॉग जो डाला है बनाकर तो प्लीज़ उसे देखें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएँ कि आपको कैसा लगा मेरा ब्लॉग। अगर आपको पसंद आया तो फिर मैं डेली ब्लॉग बना के डाला करूँगी। Thank you.
Hi everyone.
Hi, मेरा नाम लीजा है। मेरा नाम हो है विराज।
हेलो जी, गुड मॉर्निंग। यहाँ पर सुबह सुबह का टाइम है, छः बजे हुए हैं। मैंने अपना ब्लॉग भी स्टार्ट किया है और अपना दिन भी स्टार्ट किया है गर्म पानी के साथ। आज मेरा पहला दिन था ना ब्लॉगिंग का, तो इसलिए मैंने कैमरा सही से नहीं, मेरे, मेरे को पता नहीं था कि मैंने कैमरा किधर रखा हुआ है, तो इसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। अब मैं हस्बैंड के लिए, अपने के लिए चाय बना रही हूँ। चाय बनते बनते ही बस मैं इसमें बीच में बच्चों को भी बोल कर आ गई कि आप उठ जाओ, बच्चों की एक्चुअली छुट्टियाँ चल रही हैं। कई दिनों से फॉल की वेकेशन चल रही है इधर, उसके बाद फिर स्कूल लगेगा, कई दिन पड़े हैं अभी तक स्कूल में, मंडे से स्टार्ट होगा स्कूल। वैसे बच्चे स्कूल तो नहीं जा रहे हैं, लेकिन फिर भी जैसे जूम मीटिंग क्लासेज होती हैं ऑनलाइन उनकी, तो टाइमली उनको जागना पड़ता है और टाइमली वहाँ पे स्टडी के लिए बैठना पड़ता है।
LA on a Saturday night in the summer. Sundown and they all come out. Lamborghinis and the rented Hummers. The party's on, so they're heading downtown. Everybody's looking for a come up, and they wanna know what you're about. Me in the middle with the one I love, and we're just trying to figure everything out. We don't fit in well, cause we are just ourselves. I could use some help getting out of this conversation. Yeah, you look stunning, dear, so don't ask that question here. This is my only fear that we become Beautiful people, drop top designer clothes, front row at fashion shows. What you do and who'd you know? Inside the world of beautiful people, rolled up notes, prenups and broken homes, surrounded but still alone. Let's leave the party, that's not who we are.
यहाँ पे सुबह के दस बज चुके हैं, चाय नाश्ता हो गया है। अब टाइम आ गया है क्लीनिंग का, जो हमें अक्सर ही सभी औरतों को <laughs> करना ही पड़ता है। तो मैं क्लीनिंग पे लग गई हूँ, बच्चे अपना प्ले कर रहे हैं। सबसे पहले वैक्यूम करने के बाद फिर मैंने जैसे बेडिंग वगैरह की है दोनों हमारे रूम की भी और बच्चों के रूम का भी। और यहाँ पे मैं नहा के आ गई हूँ उसके बाद। फिर मैं थोड़ा अपना जैसे रोज़ सजते संवरती हैं, थोड़ा बहुत ही ज़्यादा नहीं, मैं बस थोड़ा बहुत ही करती हूँ, रोज़ाना ज़्यादा मेकअप वगैरह नहीं करती। कभी कभार बस हो जाता है, अगर बाहर जाना हो तो कहीं, नहीं तो मैं सिंपल ही रहना पसंद करती हूँ घर पे। और मैं, मेरी स्किन भी ज़्यादा सेंसिटिव है, मैं कुछ ज़्यादा लगा भी नहीं सकती फेस पे के ऊपर। दोपहर के समय कुछ टाइम रेस्ट करने के बाद शाम के चार बज गए, उस, उसके, उस समय मैंने चाय बनाई। चाय बना के, चाय पी के फिर मैंने थोड़े से बर्तन वो साफ़ किए। बर्तन साफ़ करने के बाद में साथ में ही डिनर की तैयारी में लग गई। आज मेरे बेटे की फरमाइश पे Nuetry और आलू की सब्ज़ी बनाई मैंने। जो जो सामान मेरे को चाहिए था मैंने काउंटर टॉप पे रख लिया अपना तैयार करके सब्ज़ी के लिए। इसमें अदरक, लहसुन, दो बड़े प्याज, टमाटर और चार हरी मिर्च ली मैंने, जिसको मैंने बारीक पीस लिया मिक्सर में डाल के। फिर वहाँ यहाँ पे दो कप के करीब मैंने Nuetry को भिगो के रख दिया और दो आलू दे लिए। इसके लिए मैंने सरसों का तड़का लगाया, सरसों का तेल लिया। सरसों के तेल का मैं बड़े दो चमचे यानी कि बड़ी एक करशी के बराबर तेल इसमें डाला। इसके बाद मैंने गर्म होने के बाद तेल में ज़ीरा और हींग डाली थी। और उसके बाद ये जो मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को पीसा था ना, प्याज वगैरह को, वो मैंने डाल के उसको भूना था अच्छी तरह। फिर उसमें लाल मिर्च, नमक, हल्दी और गरम मसाला डाला था, जो मेरे से वो क्लिप मेरे से मिस हो गया। इसमें मैं <clears throat> गलती से मैंने कैमरा ऑन नहीं किया, भूल गई, क्योंकि आज पहला दिन है ना, तो फिर गलतियाँ तो काफ़ी होंगी पहले दिन।
और यहाँ पे मैं इस मसा यानी कि सब्ज़ी वाले मसाले को भून रही हूँ। अच्छे से भून के तैयार किया मैंने। जब इसका ऑयल सेपरेट हो जाएगा, तब इसमें मैं Nuetry मिक्स करूँगी। मैं अक्सर ही ऐसा करती हूँ कि मसाले को थोड़ा ज़्यादा ही भूनती हूँ। मुझे भुने हुए मसाले की सब्ज़ी कुछ ज़्यादा ही पसंद है। जब अच्छी तरह से इसमें से ऑयल बाहर आ जाएगा, तब इसमें मैं Nuetry मिक्स करूँगी। सब्ज़ी की रंगत ही फिर बनती है जब हम इसे अच्छी तरह मसाले को भूनें तो। नहीं तो वरना उसका कच्चापन नहीं जाता है। कई बार हम जल्दी में डाल देते हैं ना सब्ज़ी में, ऊपर से जो भी बनाना होता है, जैसे किसी भी चीज़ की सब्ज़ी बनाते हैं, जब तक हम इसका मसाला अच्छी तरह से नहीं भूनेंगे तो वो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब इसमें मैं Nuetry मिक्स कर रही हूँ, जब मुझे पूरी तसल्ली होगी कि हाँ मसाला भुज गया है। इसके बाद इसको मिक्स करके मैं ढक दूँगी। दो तीन बार ऐसा करती हूँ, पानी ऊपर से जल्दी से नहीं मिक्स करती। या थोड़ी थोड़ी देर बाद इसको कम आंच पे रख के बड़ियों को मिक्स करती रहती हूँ। और उसके बाद फिर मैंने इसमें वो आलू छील लिए, आलू छील के मीडियम साइज़ के उसके पीसेस काट लिए और बाद में वो आलू भी मिक्स कर लिए। जब अच्छी तरह से बढ़िया में मसाला थोड़ा रच गया, आलू मिक्स करके और उसमें गर्म पानी डाल दिया मैंने चार कप के बराबर। सब्ज़ी को अब पकने के लिए छोड़ दिया है मैंने, इसको कवर कर दिया और इसका जो गैस है उसको मैंने मीडियम कर दी। वैसे तो गैस तो नहीं है हमारे, आप देख ही रहे हो, गैस नहीं है, इलेक्ट्रिक स्टोव है हमारे पास ये। तो अब सब्ज़ी पक रही है, इस, इसके बीच मैं अपने दूसरे काम देख लूँगी। जैसे शाम को भी थोड़ी क्लीनिंग करनी पड़ती पे चावल भी बन गए हैं और सब्ज़ी भी मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी है, उससे थोड़ा अच्छा टेस्ट आता है सब। और यहाँ पे आप देखेंगे <laughs> बढ़िया सी आ रही है, विराज एक्सरसाइज कर रहा है। अब मैंने विराज की प्लेट लगा दी है, वो खाना खाने के लिए रेडी।
हेलो जी, <laughs> खाना वगैरह हो गया है और अब रात के नौ बज गए हैं। बच्चे सो चुके हैं और हम भी सोने लगे हैं। और आज का ब्लॉग अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना कैसा लगा आपको हमारा ये ब्लॉग। अगर आपको पसंद हमारी फैमिली, हमारी दिनचर्या पसंद है तो मैं फिर आगे आपके लिए बहुत सारे ब्लॉग लेके आऊँगी, नई नई चीज़ें देखेंगे, ठीक है। और हमारी यूट्यूब की एक फैमिली होगी, आशा करती हूँ मैं आपसे। तो चलो फिर आज का ये ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। Good night, bye bye.